नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UP SUPER TET 2022 में शिक्षा मंत्री जी का जो नया बयान है साथियों, उसको लेकर के सोशल मीडिया पर न्यूज़ वायरल हो रही है। यहाँ पर कितनी सच्चाई है और ये तो अभी आगे देखा जाएगा साथियों, लेकिन अभी यहाँ पर देखें आप B.Ed बीटीसी के मामले में जो अड़सठ सौ की लिस्ट है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की चौथी सूची, अब उसमें भी B.Ed अभ्यर्थियों को चैलेंज करने की तैयारी है। वीडियो को आप सभी प्लीज़ पूरा देखिएगा, ज़्यादा समय नहीं आपका लगेगा यहाँ पे दो से तीन मिनट का, लेकिन आप पूरा वीडियो देखिए और ऑथेंटिक जानकारी आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहती है। बाकी दोस्तों, हमारा शुरू से एक ही बात पे जोर रहता है और मैंने निवेदन भी किया है, जब भी हमारा आप ट्वीट्स अगर कहीं भी देखेंगे, चाहे शिक्षा मंत्री जी को हो, चाहे योगी जी को हो, चाहे B.Ed बीटीसी के मामले में, कि सरकार वैकेंसी दे कम से कम सबसे पहले यहाँ पर वैकेंसी आ नहीं रही है और यहाँ पर छात्र जो है B.Ed बीटीसी के विवाद में पड़े हैं। कहीं ना कहीं आप अपर प्राइमरी की वैकेंसी निकालते, B.Ed को आप वहाँ पे मौका देते, प्राइमरी में आप डीएलएड को मौका दीजिए। आखिर दोनों ही कोर्सेज आप करा रहे हैं, दोनों में ही आप एडमिशन हो रहे हैं बच्चों के, और आपको दोनों ही प्रकार के बच्चों से आपको शुल्क भी मिलता है दस हज़ार प्लस रुपए, लगभग साढ़े दस हज़ार रुपये के आसपास। अरबों की आपको आमदनी हो रही है, लेकिन आप वैकेंसी देना नहीं चाहते हैं। अपर प्राइमरी में आप क्यों सीटें प्रमोट करके भरते हैं? अगर आप अपर प्राइमरी की वैकेंसी निकालें, टीजीटी पीजीटी एलटी ग्रेड की भर्तियां बहुत बड़ी होती नहीं, वहाँ पे मौके बहुत कम मिलते हैं। B.Ed के छात्र देखेंगे तो ज़्यादा होते हैं, आप देखेंगे इस बार ही लगभग साढ़े छः लाख आवेदन। अभी B.Ed बीटीसी का मामला हो गया तो अब क्या होगा, डीएलएड में हो सकता है एडमिशन बढ़ जाए, तो डीएलएड की भी सीटें भर जाएँ इस बार, पिछली बार खाली रह गई थी। तो यहाँ पर सीटें भरनी चाहिए कॉलेजों की, सीटें खाली नहीं रहना चाहिए। जून से नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, आप देख लीजिएगा, जुलाई में सुनवाई होनी है और जून में ही प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी फॉर्म भरने की, ताकि जल्दी जल्दी जो है B.Ed बीटीसी। और इसमें होना क्या है साथियों, ये तो कोर्ट डिसाइड करेगा, अभी हम आप पहले से कोई भी निष्कर्ष नहीं निकाल सकते हैं। हमारा पूरा फोकस यहाँ पर ये होना चाहिए कि सरकार वैकेंसी दे, टीजीटी पीजीटी का विज्ञापन दे, एलटी ग्रेड का विज्ञापन दे, प्राइमरी की भर्ती दे, अपर प्राइमरी की भर्ती दे। शिक्षा मंत्री जी ने कहा है कि बड़ी भर्ती जल्द विज्ञापन आने वाला है, लेकिन अभी उस कमिटमेंट को लेकर के हम बहुत ज़्यादा आश्वस्त नहीं हो सकते, अगर ऐसा है भी तो, क्योंकि इसके पहले भी सरकार ने जब कोर्ट में हलफनामा लगाया, जब उसके आधार पर भर्ती अभी तक नहीं आ पाई, जहां शिक्षा मित्रों को मौका भी देना है, माननीय सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है। सत्रह हज़ार शिक्षक भर्ती का प्रेस नोट आता है, उस उन सीटों का भी पता नहीं चल पाया आज तक, भर्ती का तो बात ही छोड़ दीजिए आप। हर साल रिटायरमेंट की सीटें खाली होती हैं, नामांकन बढ़ रहे हैं स्कूल चलो अभियान के अंतर्गत, तो इतने सारे जो पद सृजित हो रहे हैं उन पदों पर वैकेंसी अब तक नहीं निकाली गई। तो जब तक विज्ञापन नहीं आ जाएगा, नोटिफिकेशन नहीं आ जाता है उत्तर प्रदेश SUPER TET 2022 का, तब तक साथियों हम लोगों को भरोसा नहीं हो सकता है कि भर्ती आ चुकी है।
चलिए अब आपको दिखाते हैं कि B.ED और बीटीसी के मामले में यहाँ पर क्या मामला है और अड़सठ सौ लिस्ट में B.ED को किस आधार पर चैलेंज किया गया है। लेखपाल का पेपर होना है 19 जून को, लेकिन उसमें तीन याचिकाएं पड़ चुकी हैं। एक पर तो सुनवाई भी हुई, कोर्ट ऑर्डर भी आया, जवाब भी मांग लिया गया है, जिसमें आरक्षण एक समान आरक्षण का मामला पीईटी कट ऑफ, और दूसरा है कि मिनिमम एक परसेंटाइल रखा जाए, कोई उसमें आ, स्कोर यानी वो बाध्यता ना हो कट ऑफ की, पंद्रह गुना बीस गुना तीस गुना वाली। और दूसरी तरफ आप यहाँ पर देखेंगे तो स्टे की मांग कर ली गई है यहाँ पर, और इसमें राजस्थान हाई कोर्ट का जो आदेश है पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस का, और इसमें ये बोला गया है कि जो लिस्ट जारी हुई है अड़सठ सौ वाली, ये पाँच ग्यारह पाँच एक दो हज़ार बाईस की है, उसके बाद की लिस्ट। हालांकि कोई विज्ञापित पद नहीं है। उनहत्तर हज़ार की आरक्षण की विसंगति को ठीक करते हुए एक लिस्ट यहाँ पर जारी की गई थी, लेकिन इसको जो है आधार यही बनाया गया है। और इसमें जो जो भी संशोधन हुए हैं तेईस चौबीस पच्चीसवां, चौबीस एक दो हज़ार उन्नीस, सात तीन दो हज़ार उन्नीस और चौदह छः दो हज़ार उन्नीस, उसके जिसके आधार पर B.ED को प्राथमिक में शामिल किया गया था, उसको भी यहाँ पर चैलेंज कर दिया गया है। ठीक है, तो यही कुल मिलाकर के इसमें निष्कर्ष है कि अब अड़सठ सौ में जो B.ED के छात्र हैं उनकी नियुक्ति को लेकर के यहाँ पर उनके खिलाफ याचिका पड़ गई है कि B.ED को नियुक्ति न दी जाए, क्योंकि B.ED वाले प्राथमिक के लिए एलिजिबल नहीं है। राजस्थान हाई कोर्ट का ऑर्डर है और उत्तर प्रदेश में भी कोर्ट में याचिका पड़ गई है। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है उन्नीस जुलाई को और चौदह जुलाई को हाई कोर्ट वाला भी सुनवाई होना है इलाहाबाद हाई कोर्ट में। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कि जब तक मामला पूरी तरह से निस्तारित नहीं होता है तब तक B.ED को कोई भी नियुक्ति प्राथमिक भर्ती में न दी जाए, ये कुल मिलाकर के प्रेयर है इस याचिका की। तो याचिका पड़ने जा रही है और लग रहा है जहाँ तक कि आ, शायद मई में सुनवाई भी हो जाए, उसके बाद जून की छुट्टियाँ पड़ जाएंगी, तो सुनवाई भी हो सकती है इस मामले में। और 24 तारीख को जो है अभी अड़सठ सौ का जो मामला है, उनहत्तर हज़ार रिजर्वेशन का जो मामला है, तेरह एक सौ छप्पन लीडिंग पिटीशन है महेंद्र पाल एंड अदर्स के साथ में उसमें कनेक्टेड तमाम याचिकाएं हैं। दिव्यांग आरक्षण जनरल की भी याचिका उसमें कनेक्टेड है और कुछ सामान्य वर्ग की याचिकाएं इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी है, जिसमें आप देखेंगे उनहत्तर हज़ार में अतिरिक्त सीटें भर्ती नहीं कर सकते आप बिना विज्ञापन के, ऐसा आदेश आया हुआ है। हालांकि अड़सठ सौ लिस्ट पर कोई डायरेक्टली रोक नहीं है, क्योंकि अड़सठ सौ जो है आरक्षण विसंगति की लिस्ट सरकार ने जारी की है, कोर्ट ऑर्डर में मेंशन भी कराया गया है। तो बहुत सारे अब जो है रोक लगाने की कोशिश कई नई नई याचिकाएं, और इसमें एक नई याचिका देखिए अब ये पड़ गई है B.ED वाली, कि B.ED अभ्यर्थियों की नियुक्ति इसमें रोकी जाए अड़सठ सौ में। तो ये कुल मिलाकर के साथियों महत्वपूर्ण सूचना थी इस वीडियो के माध्यम से। आगे की जो भी अपडेट्स होगी आप सभी को नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से सही और ऑथेंटिक न्यूज़ हमारे चैनल के माध्यम से इसी प्रकार से मिलती रहेगी। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और सबसे पहले आप अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।